स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे इस YouTube channel future to you में। और आज का जो टॉपिक आप सभी के समक्ष लाए हम वही FST के जो पहली यूनिट का टॉपिक है, जो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था, आपको पढ़ाया था। इसमें सम एस्पेक्ट्स ऑफ साइंस में दो टॉपिक पढ़ा दिए थे, the institution of science और the method of science. और आज के जो दो टॉपिक बचे हुए हैं हमारा the tradition of science और the function of science, इसके बारे में पढ़ना है। तो चलो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ और जल्द से जल्द <clears throat> topic की तरफ आते हैं। हमारा the tradition of science, tradition of science जो कि है हमारा, ये रहा हमारा the tradition of science. देखो ये हमने कल पढ़ा था स्ट्रेटजी ऑफ साइंस तक, ये सारा कुछ पढ़ लिया था। अब हमें ये पढ़ना था ट्रेडिशन ऑफ साइंस। देखो, one aspect of science endeavours makes it different from all other aspects of science achievements. एक एस्पेक्ट साइंस का देखा जाए तो वो दूसरे एस्पेक्ट से सब चेंजेस हैं, सब डिफरेंट है, एंडेवर्स और डिफरेंट एस्पेक्ट्स से करता है। This is that scientific endeavour at any point of time depends on the existence of previous knowledge. अब ये जस्ट इसलिए है क्योंकि कोई भी साइंटिफिक एंडेवर उसकी पुरानी जो नॉलेज हमने गेन कर रखी है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब without the stock of previous knowledge the method of the scientist would not be able to achieve much. अगर हमको पुरानी किसी भी साइंटिस्ट को पुरानी नॉलेज नहीं होगी तब तक वो आगे जो करना चाहता है वो नहीं कर सकता। The method of scientist would not be able to achieve much. तो अब जो भी साइंटिस्ट मेथड लगाएगा वो तब तक किसी काम का नहीं है जब तक उसको पुरानी की जो नॉलेज है उसका ज्ञान ना हो। तो further to be called scientist scientific workers have to add to previous knowledge. Scientist constantly strive to change the accepted truth. Scientist जो हैं वो क्या कर रहे हैं, scientist constantly strive to accept the accepted truth. जो एक्सेप्टेड ट्रुथ है उसको साइंटिस्ट कॉन्स्टेंटली स्ट्राइव करते हैं। In this sense they uniquely differ from other professionals. इसी सेंस में वो क्या है कि दूसरे जो प्रोफेशनल्स हैं उनसे अलग तरीके से डिफ़र करते हैं, अलग तरीके से अलग समझ में आते हैं। जैसे lawyer, priest, administration who mainly interprets and use previous knowledge, ये सब के सब प्रीवियस नॉलेज को करता है। Science is a cumulative, that is science at any time is the total result of all that science has been up to that date.
साइंस एक कॉम्युलेटिव टर्म है। अब पुरानी जितनी भी नॉलेज है उन सबको एक साथ रख करके हम देखते हैं और यही एक तरह कहा जाए पुरानी जितनी नॉलेज है और आज तक की जितनी नॉलेज है और जो उस डेट तक की जितनी नॉलेज सबको एक साथ रख करके हम देखते हैं और यही इसी चीज़ को हम साइंस कहते हैं। Further individual scientific contribution however great is observed in the body of scientific knowledge. The individual character of the scientist's work is lost in the general history of science and knowledge. In art and music, the work <coughs> of the past masters are always appreciated. जो पुराने जो भी लोग हैं उनका जो वर्क है उस सबको मास्टर, जो पुराने के जो मास्टर्स हैं, पुराने मास्टर्स हैं, उन सबके जो काम उन्होंने जो भी किया उस सबको हम अप्रिशिएट करते हैं। In science it is only the current state of knowledge. अब साइंस में क्या है, साइंस में ये एक करंट स्टेट ऑफ नॉलेज है which is of the most utmost importance as the past is fused into the present. अब ये साफ सीधी बात ये है, जो भी पुरानी नॉलेज हमने ले रखी है वही कामयाब, उसी को हम देख करके उसमें जो भी गलतियाँ हुई हैं, जो भी सही चीज़ थी, उन सबको ध्यान में रखते हुए हम आगे को कोई भी कदम उठाते हैं। तो ट्रेडिशन ऑफ साइंस का मतलब यही है, ऐसी ट्रेडिशन चलता है। आगे आते हैं हम <coughs> सोशल फंक्शन ऑफ साइंस। अब साइंस का सोशल फंक्शन क्या है? Science and the means of production. Science से हम मीन्स ऑफ प्रोडक्शन कैसे करते हैं? अब देखो, अगर साइंस नहीं होती तो ये भाला नहीं बन पाता, ये इधर ये जो चरखा टाइप बना इन्होंने ये जो बुग्गी टाइप बना रखा है ये नहीं बन पाती। और साइंस की वजह से हमने पहिए बनाए, साइंस की वजह से हमने रथ वगैरह बना पाए, यही सब होता फिर चला आया है। The different tools means of production have played a crucial role. Means of production जो है वो उसने एक बहुत ही crucial role, science has always played a crucial role in the production. Science ने प्रोडक्शन में बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले किया है। The history of humankind is a principally the history of how human beings have attempted to control and transform nature for the। अब साइंस का, ह्यूमन काइंड का साइंस हिस्ट्री क्या कहता है कि किस तरीके से लोगों ने नेचर को अपने अपने फ़ायदे के लिए यूज़ किया और नेचर को किस तरीके से ट्रांसफॉर्म किया है लोगों ने और अपने यूज़ के लिए। In this different tools and means production have played a crucial role. We can measure historically epochs of the corresponding principles means the production like Stone Age, Bronze Age, Iron Age. In the last few centuries, the means of production have become a very complex and therefore one now refer to the industrial age, atomic or spatial age. अब लास्ट के पहले के हम जैसे कि देख पा रहे हैं स्टोन एज में, ब्रोंज एज में, आयरन एज में कुछ ना कुछ प्रोडक्शन होती रहती थी। और अब कुछ सालों, कुछ सौ सालों से हम देख पा रहे हैं कि इंडस्ट्रियल एज आ रख चुकी है, एटॉमिक एज, स्पेस एज, ये सब चीज़ें आ रखी हैं। ये बहुत ही डिफरेंट और कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं। अब देखो पहली वाली में क्या, development of science technology have brought to a tremendous change in the means of the <coughs> production. अगला, early man strives is exact a fashion material so that they could be used as tool satisfy the him prime needs. Techniques were thus discovered. अब देखो आज की तारीख में फैशन वगैरह सब कुछ जो भी हो रहा है, सब कहा जाए तो कहीं ना कहीं वो साइंस से रिलेटेड ही है। Science flowers in different countries in different times. अब साइंस का क्या है कि साइंस ने अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग तरीके से अपना ग्रोथ किया है। Generally science thrived whenever a society had organised itself to increase the production and goods and to create the degree of satisfaction और टू it. अगले आगे लिखा हुआ, the most fruitful period of scientific advances were also those in which practice and theory could be combined either in the individual scientists or it groups, whether the practitioners of medicine, artisans and the technicians. The growth of science not only increases production but also leads to an improvement in the method of production. ये देखो साइंस और आइडिया, साइंस के साथ में देखो साइंस होगी वहाँ आइडियाज़ भी होंगे। तो ये थी। अब इसकी जो अगली वीडियो हमारी जो आएगी उसमें इस टॉपिक्स, इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू हो सकते हैं जो पेपर में आएंगे, आ सकते हैं, वो हम आपको अगली वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। और कोशिश करूँगा कि आपको हर एक एमसीक्यू मैं प्रोवाइड करवा पाऊँ। और आप तब तक के लिए आप वेट करें, क्योंकि इस बार जो हमारा पेपर है fst का, जो fst 1 का, ये 26 तारीख को पेपर बताया जा रहा है कि 26 मई को ये पेपर है। तो इसी पेपर के बारे में हम देखेंगे, इसकी इस चैप्टर से जितने भी MCQs बन पाएंगे मैं आपको अगली वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा। तो तब तक के लिए आप ट्यून रहें, और अभी तक चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल subscribe कर दो जल्दी से, तभी आपको वीडियो मिल पाएगी, वरना आप समझ सकते हो। और किसी को वो सारे क्वेश्चंस का PDF चाहिए हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकता है, तो मैं उसका उस वीडियो का जो PDF होगा वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।